समूचा उत्तर भारत इस समय ठंड की चपेट में है। नियुनतम तापमान लगबग साथ दिग्री दर्ज किया गया जबकि अधिकतम तापमान अठारे डिग्री सिल्सियस के आसपास रहा। कानपूर समेत विभिन इस्थानों पर भी लोगों को कड़कडाती सर्दी का सामना करना पड़ रहा है। वही पहाड़ी स्थानों में हिमाचल प्रदेश के कुल्लू, मनाली, शिमला जैसे स्थानों पर हो रही बर्फ पारी के कारण स्थानी लोगों को तो दिक्कतों का सामना करना पड़ ही रहा है। वही राज्य में घूमने आने वाले सैलानी भी जहां तहां फसे हुए हैं। साथ ही लोगों को बिजली पानी की किलत से भी जूजना पड़ रहा है। जमुकश्मीर के लद्दाक शेत्र के लेह एवम करगिल में मौसम का अब तक का सबसे कम तापमान धर्ज किया गया। इस समय जो गलन चल रहा है इसमें बहुत जादा बरफीला मौसम जैसे लग रहा है कहीं पर बरफ पड़ी हुई है। सितम बढ़ाती इस सर्दी का एक और शिकार बनते हैं स्कूली बच्चे हलांकि कुछ स्कूलों में बढ़ती सर्दी और क्रिस्मस नए साल की छुटी कर दी गई है पर कुछ स्कूलों में बच्चे कड़ाके की ठंडों कोहरे की धुन के भीच ठिटुरते हुए स्कूल वहीं बेघर और सड़क पर रातें गुजारने को मजबूर लोगों के लिए तो सर्दी मानों मुसीवतों का पहाड बन कर आती है प्रशासन के इंतजाम भी इस कुदरती कहर के सामने बौने से नजर आते हैं ब्यूरो रिपोर्ट टीडी निउस